अगले कॉलर से नमस्कार स्वागत है आपका सबसे पहले तो आप टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजिए और सवाल करें सवाल आपका सवाल आपका है मेरा सवाल मैं डाइबिटिक पेशेंट हूं और में एक गोली दीमर्सू ले रही हूं और हमेपैसी दवाई ले ले उससे मेरी शुगर करीब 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 कंट्रोल हो जाती है लेकिन मेरा को चाहे जब राज को ज्यादा तर नीम की परेशानी रहती है और प् हम ठीक है मैं डाइबिटिक पेशेंट हूं मैं गोली ले रही हूं और हो मैं बैसीटी भी ले रही हूं ठीक है मैं समझ गया आपकी एज क्या पता चल जाए तो मैं आपको आसान में उसका बता जीता हूं एज आपकी icaatka क्या समार्पियों क्यूण और हम सायाiguous जीता है से नीन गोली लेनी ठीक है यह बड़ा खलित है के आपको जीता ही पहले दिन से जूट जा है एक सिर्का आता है जिसे जैतून का सिर्का कहते हैं जैतून का सिर्का ये तीन चमच आप एक गिलास पारी में डालके रोजाना रात के समय पिया करें एक गिलास पारी में डालके छोटे चाय के चमच आप देखेंगे कि पहले दिन से आपको सुकून मिल गया बिल्कुल दिमा करता है और बहुत सारे फाइदे इसके आपको जो डाइबटीज की दवाएं के नुक्सानात होते हैं वो भी नहीं होने देता आप इसे इस्तिमाल किया करें और पूरा जीवन आप सेहत के साथ गुजार सकते हैं अमित हमारे साथ स्वागत हैं अमित आपका नाम जी बताइए हमको पेटमें चीरा हो जाता है रावनुवरमण इंचलूरशिटिका हाँ जी बताइए मैं सुन रहा हूं कीरा हो जाता है ना अचंट हमको पेटमें चीरा हो जाता है जी जी ऑर बोलिये आप जानते हैं अनार को हम खाते हैं इसके बीच को चिलका फैंक देते हैं अब की बार आप चिलका फैंकी नहीं हलकिसे सुका के इसका पौडर बना लीजे और दो चुटकी अनार का चिलका का पौडर और दो चुटकी आप लीजे नमक जैतून जैतून का एक रसायन आता है जिसे नमक जैतून कहते हैं यह जायके में नमकी नहीं होता दो चुटकी मे अनार के चिलके का पाउडर एक गिलास पानी मिला कर रोजाना पी लिया करें आपकी दोनों समस्याय का हल होना मुम्किन है अगले कॉलर है हर्याना से हमारे साथ डॉली स्वागत है डॉली जी नमस्कार बहुत अब मैं मेरी पूरी बास ओलेना व करेंत है पूरी बहुत अबिशया ड्रीकॉली बहुत यह उखके लिए आपसे मूद आपकार, फैरों यह बहुत ज्याद है तो पहर एक काम है एक व्हाआन है जी देखी है जी आपको रहते है और आर सारे बाल फैसे है जाल निकले उनके घड़े हो जाते हैं ना वाले है वजन भी मेरा बढ़ रहा है तो पांसाइस साल की दिक्त है ये बढ़ती जारी है कोई सब्सक्राइग दोआई लिए और अरां नी हो रहा मेरे को ये मंगवाया का ता अब यह नहीं नहीं करा ले यह सब जो आपको प्राब्लम थायराइड भी हो सकता है आपको तो एक बार करा ले थायराइड का टेस्ट और यह कलोंजी नमक आप आधा गिराम पानी में मिलाकर पियें एक बार कम असकम और जरुद पड़े तो दो बार भी ले सकते हैं इसे लेना शुरू करें आपकी जिस दिन से लेंगे उसी दिन से आपकी ऐसी टी गैस और अनीजी नैस यह सब खतम होने लाएगी पहले इसको ठीक कर लिए फिर दद के लिए आप गौन स्याह लेना जब यह ठीक हो जाए तो गौन स्याह लेना और वह अधा-धा गिराम खाना फिर आपको पूरी तरह फायदा मुम्किन है आपके बाल भी रुख जाएंगे और आपका पीट भी ठीक रहेगा दद भी ठीक होना मुम्किन है सबर करना थोड़ा सा और आपका ठीक होना मुम्किन है दिल्ली से हमारे साथ मीरा स्वागत है मीरा जी नमस्ते यकीन साब जी जी, आदाब मीरा जी, मुझे मेरी उमर 45 है, और मुझे जैसे कौनी की हडियों में दर्द रहता है, और अंडरांप के नीचे जैसे कभी-कभी ना जैसे काला हो जाता है, फंगस टाइप, उसमें खुझली भी होती है, लेकिन दवाई लेती हूं तो ठीक हो जाता है, और तीन है, और बाल भी बहुत जड़ते हैं, थाइराइड का टेस्ट कराया है कभी आपसे? नहीं, डोक्टर साब, थाइराइड तो टेस्ट नहीं करवाया, बच्छा बच्छा जिस उमर में आप हैं, यहां पर अक्सर फीमेल्स को थाइराइड हो जाता है, करा ले तो बहुत अच हर शख्स को जो भी यानि पैतानीस साल का है, चाहिए वो औरत हो या मर्द, उसके जिसम में कुछ केमिकल बनने समझ लीजे, कम हो जाते हैं, तो हर शख्स को मल्टी विटामिन्स और कल्सियम लेना चाहिए, यह आप लेना शुरू करें, और एक हफते में बस एक ही लेना, रोजाना दो-दो दे देते हैं, तो उससे पर एक और परिशानी हो जाती है, के पत्री हो जाती है, तो एक हफते में एक, आप ले जिन्दगी भर क्यों भी पैतालिस साल के जादा के हैं, कल्सियम मल्टी विटामिन्स, जिंक और, यह सब उसमें होता है, तांबा, जिंक जो आप सिम्टम बता रहे हैं वो उससे बिलते जुलते हैं मैं दुआ करूँगा कि ना हो अगर हो तो फिर आप वो एक बड़ा कामियाब रस्का है जिसने लाकों लोगों को फाइदा पहुचा गया है और वो यह है कि 300 ग्राम दनिया 100 ग्राम आंवला 100 ग्राम मेथी और 100 ग् लिया जाए तो थाइराइड वालों का ठीक होना मुम्किन है और यह बगए थाइराइड के भी लिया जा सकता है जी स्कॉलर है बिजनोर से इंद्र हमारे साथ स्वागत है आपका जी सवाल करें अपना यह सवाल यह करें जो इसमाना जो ग्यास बनता है उसमें कि इसकी वर गैस बनता है आपको तो तो कि गैस के लिए हमें अपना आमाज से ठीक रखना चाहिए ये अगर अपना काम सही ना करे तो गैस बढ़ जाती है एसिड बढ़ जाते हैं कुछ को हलकी गैस बनती है जो उपर की तरफ जाती है किसी को भारी गैस बनती है जो नीचे की तरफ जात का बनना रुक सकता है एक घंटा धूप में चलने से भी पेट ठीक हो जाता है अगर बहुत जादा रोग हो तो अल्ची भूने और हलका सा भून कर पाउडर बना लें और इसको खाया करें एक चम्मश शुबा एक चम्मश शाम और अगर इससे भी काम ना चले तो इस अल्ची में नमक जैटून मिला ले जैटून का एक नमक आता है जडिके में और अधा अधा ग्राम से मिला यह दूबर खाने में यहाशाभ थाकत और देख आले में यह जाता है यह तो विलकुल इंद्र जी आप ठीक की प्रॉल्ब्लम है या फिर खाना उनका नहीं पचछ पाता है या फिर बहुत सारे से रोग होते हैं जिनके लिए वह बहुत सारे treatment करा चुके होते हैं लेकिन तब भी उन्हें फारभा नहीं मिलता है Cub studied और सिर्फ और सिर्फ treatment में अपना घर्चा ही करते रहते हैं दधं क क्यों दश्कों यह तो धन नश्ट करने वाली बात ही है ना अगर आपको relief नहीं मिल पा रहा है तो जुड़िया हमारे सार क्योंकि सीधा आप लोगों की हकीम साहब से बात होती है आप लोग जानते हैं घर बैठे बैठे बना सकते हैं कोई भी संकोच नहीं करना है क्योंकि लाइफ कारिक्रम है दर्श को रोग संबंदी आप लोग कोई भी प्रश्न कर सकते हैं प्रफटा क्या नाम है कहां से बात कर रहे हैं जी सवाल आपका जी आपकी आवाज ठीक नहीं आ रही है आप नेटवर्क शेत में आके बात कीजिए आपके वाज बहुत कट-कट के आ रही है हम कुछ नहीं समझ पा रहे हैं हमें सुगर की भी मादी है बटा सुराइशिस शुगर की शुगर की अच्छा है हाँ जी और मेरे चारों पर छुद रहता है ठीक ठीक एज बता दीजे यह साथ सार है साथ सार चो देखिए जिसको डाइबटीज पीशे लग गई उसको कुछ ना कुछ नुक्सान पहुचाती रहती है जो दवाई आप खाते हैं डाइबटीज की वो खाया करें लेकिन एक ऐसी भी रो मैटेरियल एक आता है एक सिर्का है जिसे जैतून का सिर्का कहते हैं अगर यह तीन चमच छोटे चाय के चमच रात को पानी में मिलाकर पी लिया जाए रात को और दिन में भी पी सकते हैं जिनको ज्यादा प्राबलम है तीन चोटे चाय के चमच एक गिलास पानी में मिलाकर तो डाइबटीज से ह होने वाले नुखसानात को यह रुकता और डाइपटीज को अ जगा रोक कर रखता है और हमारा वह जीएवल क्यूक्कि बहुत क्यूम्ती है और डाइपटीज पीछा छोड़ती नहीं है तो यह हमारे जीवल को सिहत के साथ उजारने मदद करता है, डायप्टिस को भी कंट्रोल करता है, पेट के रोगों को भी कंट्रोल करता है, और इन्फेक्शन को भी कंट्रोल करता है, लीवर का भी ख्याल लगता है, किड्नी का भी ख्याल लगता है, दिल का भी ख्याल लगता है, तो अगर आप ले सकते हैं, तो मेरी पापा के लिए भूछना था, उनकी एज है 50, ठीक है, और उनको थोड़ी सांस की प्रॉबलम में और घुटनों में मतलब प्रॉबलम रहती है, उनको सूजन और चलने में ऐसे रहता है, जैसे थोड़ा टेड़े से होके चलता है, एज क्या है उनकी? उनकी 50 से उपर चलता है, जैसे थोड़े सांस की प्रॉबलम होती होना है, जी जी बिटा, दिए आपके पिता जी अगर लहसन खा सकते हैं, तो जब खाना खाते हैं तो चार से लहसन छील के उनके खाने के साथ में देदिया करें, उनसे खाएं के एक निवाले में एक लहसन चबा के खा ले और फिर बाद में सारा खाना का लें, ऐसे चार पांच लेसन, छे लेसन, जितना भी उखा सके, निवाले के साथ खाएंगे तो बुरे नहीं लगते, लेकिन ये सांस के रोक को उनका अच्छा कर सकते हैं, और दिल का बड़ा ख्यार लगते हैं, बीपी का बहुत ख्यार लगत हैं, नकली बहुत मिलता, असली लें और रो मैटेरियल लें, पाउडर बनाएं और अधा-धा गिरां या उससे भी कम, दिन में दो समय आप लीजे, नाश्ते के बाद रात को खाने के बाद, तो पिता जी का ठीक होना मुम्किन है. अगले कॉलर हैं, साहरनपूर से हमारे सा जी, स्वागत है आपका? अधी, नमस्कार जी, नमस्कार. जी, अधा. अधा, बताईए, क्या सवाल है? अधा, पेट में गरवर है, गैस बनती है, बहुत, वो निचे को निकलती है, पेट सापने होता. अच्छा, नीचे को निकलती है. ठीके. अच्छा, दिखिए, बार आपको गरम पानी पीना है, और एक घंटा पैदल चलना है, धूप में, अगर चल नहीं सकते तो धूप में बैठ जाएए, बस ये भी काफी है, और अपने खाने में, अपने घर में जो खाने बनाने के जिम्मेदार हैं, उन से कहिए कि इतनी अधरक और इतना लहसन ड दालती हैं, तो बस इससे भी आप ठीक हो सकते हैं, और कोई दवा की जरुवत भी नहीं है, और क्योंकि ऐसे लोग भी होंगे जिने शाद कुछ नस्खा की जरुवत है, क्योंकि लाकों लोग सुनते हैं, तो एक आता है, जैतून का नमक, ये देखने में नमक, जायके में नमकीन नहीं होता, ये सो दो सो गिराम कहीं मिल जाया असली, तो आदा गिराम एक गिलास पानी में मिलाकर पी लिया करिए, दिन में एक बार या दो बार, बस काफी आपके पेट के रुगों के लिए, और ये आपके पेट को मजबूर करेगा, कि वो अपना काम अच्छे से करें, और आप से हत्मां जिन्देगी गुजार सकतें.